Hi friends, welcome to our channel. तो थंबनेल देख के आप सब जान ही चुके हैं कि आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ cif cream with natural cleaning particle का review. तो फिर चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। Now let's get started. तो मैं आपको प्रोडक्ट की फ्रंट पैकेजिंग दिखा रही हूँ। तो तो पैकेजिंग आपको lemon yellow green colour combination में मिल जाती है। पैकेजिंग के फ्रंट पे ही आपको गैस कुक टॉप जो है उसकी पिक्चर दिखाई दे रही होगी, वो बना हुआ दिखाई दे रहा होगा और आपको सिंक और टैप की पिक्चर दिख रही होगी। तो प्रोडक्ट उन्हीं को क्लीन करने के लिए डिज़ाइन ये मैंने lemon फ्रेगरेंस में परचेज़ किया था, जिस पे ये मेंशन है कि सिर्फ natural cleaning particle tough dirts को रिमूव करता है और शाइन स्प्रेड करता है। प्रोडक्ट की पैकेजिंग पे ये मेंशन है कि प्रोडक्ट जिद्दी से जिद्दी दाग को रिमूव करने में, डर्ट को रिमूव करने में हेल्प करता है। ये ग्रीस को रिमूव करने में हेल्प करता है और जो खाना बनाते हुए गैस कुक टॉप पे जल जाता है, यानी कि बर्न ऑन फूड को रिमूव करने में भी हेल्प करता है। बाथरूम लाइम स्केल स्टेन्स को रिमूव करने में हेल्प करता है। तो अब मैं आपको दिखा पा रही हूँ कि जो प्रोडक्ट है वो आपको फ्लिप फ्लॉप टाइप की ओपनिंग के साथ मिल जाता है। तो चलिए फिर इसको अप्लाई करके देख लेते हैं। तो एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा इजी है। जैसा इसकी पैकेजिंग पे मेंशन है कि आपको अप्लाई करना है इसको सरफेस पे यूजिंग अ डैम्प क्लोथ, उसके बाद इसको वाइप ओवर कर देना है और जेंटली रिंस कर देना है। तो मैं आपको सरफेस दिखा रही हूँ। तो आप जानते हैं किचन गैस slab के होता है, यानी कि किचन की जो slab टाइल्स होती हैं वो उस पर बहुत बार खाना जो है वो गिर जाता है और फ्लेम की वजह से जल भी जाता है। तो अगर आप बहुत दिन तक उसको साफ़ नहीं करते हैं तो गंदगी जमना स्टार्ट हो जाती है। तो मुझे भी इस प्रोडक्ट की टेस्टिंग करनी थी, इसलिए मैंने इस एरिया को क्लीन नहीं करा है। तो फिर चलिए देखते हैं क्या ये प्रोडक्ट इस एरिया को क्लीन करने में हमारी हेल्प कर पाता है या नहीं कर पाता है। तो आपको सरफेस पे स्टेनिंग दिख रही होगी, उसको रिमूव करने के लिए हम पहले प्रॉपर इस प्रोडक्ट का एप्लीकेशन करेंगे। मैंने प्रॉपरली इस प्रोडक्ट को अप्लाई कर दिया है अफेक्टेड सरफेस पे। तो मैं आपको वीडियो में दिखा पा रही हूँ कि प्रोडक्ट आपको थिक कंसिस्टेंसी का मिलता है, इसलिए आपको इस प्रोडक्ट को प्रॉपरली स्प्रेड भी करना पड़ेगा सरफेस पे, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि प्रोडक्ट अगर आपको रनिंग कंसिस्टेंसी में मिलता है और प्रॉपर स्प्रे टाइप के कनेक्टर के साथ मिलता है तो एप्लीकेशन काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाता है। तो इसलिए अब मैं इस प्रोडक्ट को स्प्रेड करती जा रही हूँ ताकि प्रोडक्ट जो है वो केवल एक जगह पर ही ना रहे, हर सरफेस पे लग जाए, क्योंकि थिक कंसिस्टेंसी है इसलिए स्प्रेड तो करना ही पड़ेगा।
आप चाहें तो वेट क्लोथ की हेल्प से भी इसको स्प्रेड कर सकते हैं। मेरे पास ये स्क्रॉच बाइट है जिसकी हेल्प से मैं इसको स्प्रेड करती जा रही हूँ, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा था कि मेरी किचन slab के स्टेन्स हार्ड हैं, इसलिए मैं हल्की हल्की रबिंग भी करती जा रही हूँ ताकि उस पर जो जमे हुए स्टेन्स हैं या चिकनाई है वो हट जाए। अब मैं आपको दिखा पा रही हूँ। तो मैंने प्रोडक्ट को स्क्रॉच बाइट पे ही रख लिया था ताकि उसका एप्लीकेशन काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाए, जो स्टेन्स है वो प्रॉपरली रिमूव हो जाए। तो जहाँ जहाँ मुझे ऐसा लग रहा था कि स्टेनिंग हार्ड है वहाँ पे मैं थोड़ी बहुत रबिंग भी कर रही थी। ऐसा नहीं है कि मैंने रबिंग नहीं करी है, लेकिन बहुत हल्के हाथों से ही रबिंग करेंगे तो अच्छे से आपके सरफेस पे लगे हुए स्टेन्स जो हैं वो रिमूव हो जाते हैं, क्योंकि नॉर्मली किचन में बहुत ज़्यादा टफ स्टेन्स तो नहीं होते हैं और वो भी किचन टाइल्स को हम रेगुलरली क्लीन कर ही लेते हैं। तो अगर आप भी अपनी किचन टाइल में शाइन स्प्रेड करना चाहते हैं, किचन टाइल को जर्म फ्री रखना चाहते हैं, तो आप डेफिनेटली इस प्रोडक्ट को यूज़ कर सकते हैं। आपको मैं दिखा पा रही हूँ कि कितनी ज़्यादा गंदगी इस क्रॉस बाइट पे लग गई है, कितनी ज़्यादा चिकनाई जो थी वो किचन slab पे लगी हुई थी, जिसको मैं इस प्रोडक्ट की हेल्प से रिमूव करती जा रही हूँ। तो मैं आपको बता दूँ कि इस प्रोडक्ट की पैकेजिंग पे ही मेंशन है कि आप इस प्रोडक्ट को किसी भी टेक्सटाइल पे यूज़ ना करें, किसी भी डेलिकेटेड सरफेस पे या मटेरियल पे भी यूज़ ना करें, पेंटेड सरफेस पे, एल्युमिनियम पे भी इस प्रोडक्ट को यूज़ ना करें। और डेफिनेटली अगर आप पहली बार इस प्रोडक्ट को यूज़ कर रहे हैं और आपको ऐसा लगता है कि आपकी सरफेस ख़राब हो सकती है तो आप स्पॉट चेक कर लें, उसके बाद ही इस प्रोडक्ट का प्रॉपर एप्लीकेशन करें। और और अगर आपको ऐसा लग रहा है कि प्रोडक्ट आपकी सरफेस को डैमेज कर रहा है तो आप उसको इमीडिएटली रिंस कर लें और बहुत ज़्यादा हैवी रबिंग नहीं करनी है हमको इस प्रोडक्ट को अप्लाई करने के बाद। इस तरह के सारे ही इंस्ट्रक्शन इस प्रोडक्ट की पैकेजिंग पे मेंशन हैं। तो मैं आपको दिखा पा रही हूँ कि जो स्टेन्स लगे हुए थे उनमें मैंने प्रॉपरली इस प्रोडक्ट को लगा लिया है और बिल्कुल हल्के हाथों से रबिंग कर रही हूँ। हो सकता है कि वीडियो लंबा हो जाए और इसलिए मैं इसको फास्ट फॉरवर्ड मोड में कर दूं, लेकिन मैं आपको बता रही हूं कि मैंने बिल्कुल भी हार्ड रबिंग नहीं करी है, हैवी रबिंग नहीं करी है। रब करने के बाद मैंने सरफेस को ऐसे ही थोड़ी देर छोड़ दिया था। तो अब बारी है किचन वॉल टाइल्स को क्लीन करने की। तो, तो मैंने इस प्रोडक्ट को फिर से स्क्रॉच बाइट पे ले लिया है और उसको प्रॉपरली किचन वॉल टाइल्स पे भी अप्लाई कर लिया है। मैंने पूरी कोशिश करी है कि मैं आपको अपनी किचन पे लगे हुए स्टेन्स दिखा सकूं, क्योंकि किचन वाले पोर्शन में मेरी थोड़ी लाइट कम है, इसलिए आपको स्टेन्स हो सकता है प्रॉपरली दिखाई ना दे। लेकिन मैं आपको बता दूं कि किचन वॉल टाइल्स पे भी स्टेनिंग थी, क्योंकि तड़का वगैरह हम लगाते हैं और कुकिंग करते हैं तो ऐसा हो ही नहीं सकता है कि किचन की वॉल टाइल्स जो हैं वो गंदी ना हो।
सारा खाने का तड़का छींटा जो होता है वो किचन वॉल टाइल्स पे तो लगना ही होता है। और आपको पता है कि इंडियन कुकिंग में तो ऐसा हो ही नहीं सकता है कि बहुत सारा ऑयल या घी यूज़ ना करें, तो वो सारी स्टेनिंग जो होती है हमारी वॉल टाइल्स पे और किचन slab पे अच्छी तरह जमना शुरू हो जाती है। तो मैं बहुत हल्के लाइट रबिंग कर रही हूँ सारे स्टेन्स पे, कि मुझे ऐसा लग रहा था कि रबिंग कर दूँगी तो स्टेन्स जो है वो जल्दी रिमूव हो जाएंगे। अगर आपकी सरफेस पे लाइट स्टेन्स हैं तो आप डेफिनेटली इसको डैम्प क्लोथ से सरफेस पे अप्लाई कर लें और उसको सिंपली वाइप कर दें, उसके बाद जेंटली रिंस कर दें। तो अब मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ कि अब मैं इसको सिंपली वाइप करती जा रही हूँ और आप देख रहे हैं कि मैंने हल्का सा गीला कपड़ा लिया है, यानी कि थोड़ा सा वेट क्लोथ है, जिससे मैं इसको प्रॉपरली क्लीन करती जा रही हूँ, यानी कि लास्ट रिंस कर रही हूँ। तो आप देख सकते हैं कि सरफेस कितनी ज़्यादा गंदी थी, अब वो पूरी तरह साफ़ हो चुकी है। और आप देख सकते हैं जो स्टेनिंग लगी हुई थी सरफेस पे वो अच्छी तरह से रिमूव हो गई है। जो किचन slab की टाइल्स थी वो भी अच्छी तरह चमक गई हैं। और आप देख रहे होंगे कि प्रोडक्ट ने काफ़ी अच्छा काम किया है। किचन जो slab की टाइल्स थी उन पे लगी हुई स्टेनिंग को कम्प्लीटली रिमूव कर दिया है। आपको इस प्रोडक्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। अब मैं आपको वॉल टाइल्स दिखा देती हूँ कि वॉल टाइल्स पे जो लगी हुई गंदगी थी वो भी इस प्रोडक्ट ने अच्छी तरह क्लीन कर दी है। तो अब मैं आपको इस प्रोडक्ट की प्राइसिंग बता देती हूँ। तो 500 ml के पैक पे 225 रुपीज़ मेंशन है। और आपके बहुत बार कमेंट आते हैं कि मैं आपको प्रोडक्ट की शेल्फ लाइफ बता दूं, तो प्रोडक्ट पे आपको थ्री इयर्स की शेल्फ लाइफ मिल जाती है। मैंने पूरी कोशिश करी है कि मैं आप सबके साथ इस प्रोडक्ट के रिगार्डिंग मैक्सिमम इंफॉर्मेशन शेयर कर सकूं। तो अगर आपको वीडियो थोड़ी भी यूज़फुल लग रही है, नए हैं इस चैनल पे, नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा, ऑल पे सेट कर लीजिएगा। और हम मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।